हेलो गुरुमनी नमस्कार डेली डिड़ बुक में आप सभी का स्वागत हैं आज हम लोग स्वेडी समान बिज्ञान बुक का पेज नमर 55 पढ़ेंगे भावतिक परिवर्तन है पानी का उबलना तंत्रिका तंत्र का कौन सा भाग अनेचिक किरिया को नियंत्रित करता है अस्पाइनल कोड टांजिस्टर दो डियास का एक संयोजन है डायोडो का एलुमुनियम पराप्त करने के लिए किस खनीजगा उब्योग किया जाता है बॉक्साइड रक्त में आईरन का पर्तिसत है 30 से 40 भावतिक चिकिस्सा में किन बीकरनों का उपियोग होता है गामा किरने बैग्यानिक जिसने रक्त समुह की खोज की है कार्ल लेंड अस्टीनर विद्धारा परवाहित होगी जब परिपत खुला हो विजली और चुम्बक का गहरा संबंध है इसका पता सबसे पहले किसने लगाया मैक्सवेल बक्र परंतु सम्तल सता पर चलती कार पर लगने वाला आवस्यक अभी केंदरिया बल परदान किया जाता है गुरुत्व से परकास की चाल किस पर निर्भर होती है परत्यास्था के साथ साथ जरत पर अनुचुम्बकिया पदार्थ का उधरन है प्लेटीनम तरल पदार्थ में उस्मा का सबसे अच्छा चालक कौन सा है पारा परसीतन में किस ग्यास का उपियोग किया जाता है फ्रियोन मौसम बिग्यान में उपियोग होता है रेडियो सक्रिया ग्यास टिटनस रोग होता है कलो अस्टीडियम से अर्ध चालक में भारित आवेश है होल्स लाल मिर्दा में पया जाने वाला रंग का कारण है आईरन मो असकेल से किसे मापा जाता है खनीज की कठोरता अंटी सेप्टिक बिलियन तयार करने में किसका अपयोग किया जाता है आयोडीन का परती चुम्बकिया पदार्थ का एक उधरन है विसमत फंजाई का अध्यन कहलाता है माइको लोजी लेजर का अपयोग किस रोग के उपचार में होता है नेत्र सरजरी में क्यल्सियम का परमानु संख्या क्या है बीस दूद में उपच्थित के सीन है प्रोटीन एंजाईम होते हैं प्रोटीन निम्न में से किसकी धारन चमता अधिक है इस पात की दो बिंदूओं के बीच के बिवांतर को मापने के लिए ड्यास उपकरन का अपयोग करते हैं बोल्ट मीटर पराकनों के अधियन को ड्यास काते हैं पॉलिनो लोजी सुरिज द्वरा उस सर्जित किया जाने वाला सरवाधिक चमकिला रंग कौन सा है पीला हरा जब दूद खटा बन जाता है तब दूद में कौन सा उत्पाद निर्मित होता है लेक्टिक अमल लेसर के समर्थन में मनो बैग्यानिक सिधान्त को सरपर्थम ड्यास ने परस्तूत किया मैक्सवेल ने सुएत रुधी रानू का मुक उदेश क्या है संक्रमन से लरना ये कौन से भाग का उपयोग होता है कौर्निया जब परकास का अपवर्तन होता है तब निमलिखित में से किसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है आविर्ती में पत्ते के ड्यास भाग में अधिक परकास संसलेशन परकिरिया होती है उपड़ी फलो राइड ड्यास को हानी पहुचाता है दातों को चावल को बार बार धोने से बिटामिन की कम नश्ट होता है बिटामिन B6 हाइडोजन ग्यास की प्रवास से तेल को बसा में परिवर्तित करने की परगडिया कहलाती है हाइडोजनेशन ड्यास धागे में आग पकरने की बहुत कम छमता होती है कपास में अतीप परती किरिया सील पदार थे अलकली धातुएं क्रैकिंग परकिरिया किसे सम्मदित है पेट्रोल उत्पादन से रसाइनिक तत्व बेरियम की परमानु संख्या क्या है छपपन तेरे प्रकोष्ट यूत हिर्दया में ड्यास रहता है किसमें आता है तिल चट्टा में अगनी समन में कवन सी ग्यास का प्रियोग होती है कारवन ड्योकसाइड भोजन की उर्जा ड्यास में आकी जाती है कैलोरी में ड्यास से संबंधित बिमारी जानने हेतू ECG किया जाता है हिर्दया चट्मा ड्यास का उपगरा है पिर्थवी का जब आप टमाटर खाते हैं तो आप उसका कौन सा भाग खाते हैं फल सिस्मो गराप द्वारा क्या मापा जाता है भुकम काउन सा गराप बल्या युक्त है सनी खून का थक्का बनने में काउन सा विटामिन जिम्मेदार है विटामिन के मियून्ज मेटल किसकी मिस्र धातु है C.U.R.Z.N. की कलोरीन सत्रा 35 और कलोरीन सत्रा 37 को काते हैं समस्थानिक परकास की द्वेत परकिर्तिक किसे दर्साहिज जाती है विवर्तन और फाई फोटो एलक्ट्रिक प्रभाव से इस वीडियो में इतना ही फिर अगले वीडियो में अगले पेज के साथ फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए नमस्कार